नमसकार बहुत स्वागत है आपका वैसे तो सरावन के मेहने में हर दिन स्वंबार के इतना ही पुन्य फ़ल दाई है लेकिन जब स्रावन के मेहने में स्वंबार का दिन आता है तो इसका महट बहुत बढ़í जाता है क्योंकि इस जब आप पुजा पाट करते हैं सिभ जी की उपासना करते हैं तो सिभ जी हर तरह के कस्टों से आपको मुक्ति दिलाते हैं तो आप क्या खाएं और क्या ना खाएं ये बहुत आवस्यक है आपको ये जानना अगर आप बरत रखती हैं तो क्या खा सकती हैं नहीं भी बरत रख सब्सक्राइब करने की महिमा बहुत है अगर आपके घर में सिब्लिंग नहीं है आप अस्थापित करना चाहते हैं तो स्रावन मां में आप पारत सिब्लिंग अस्थापित कर सकते हैं वैसे सिब्पुरान और लिंग्पुरान में पारत सिब्लिंग का जिकर मिलता है क्योंकि सिब्पुरान के अनुसार स्रावन मां में पारत के सिब्लिंग की पूजा करने से सहस्त्र सिब्लिंग की पूजा का फल प्राप्त होता है सावन के महने में कुछ ऐसी चीजे हैं जो भूल के भी नहीं खाना चाहिए सावन क्योंकि देखिए स्व्मबार साथ बिसिष्ट योग भी बन रहे हर सोभार के दिन तो चले जानते हैं सुभ योग गब है और पूरे स्रावन के माह में कौन सी चीज़ों का परहेज करें क्या न आखाए तो अगर हम जोतिस की मानें तो स्रावन माह में तीन रवी योग है और चार योग अलग अलग दिन है इस दिन भी दो बिसेश योग रहेंगे अगर हम जोतिस की माने तो बिसकुम और प्रिती नामक योग से सुरुवात हो रही है तो इस कारण स्रावन महा का महत और बढ़ गया है क्योंकि इन दोनों ही औबूज मुहुर्तों में भगवान सिवी की पूजा का फल कई गुना वढ़ जाता है तो इस सुब मुहुर्त में पूजा के दौरान सिवजी पर आप गंगा जलसे अभी से जरूर करें और बिलपत्र और पित करें तो स्रावन महा की ये तो थी विसेश बाते हैं तो स्रावन महा जो शुरू हो चुका है तो आप सभी को बहुत सारी बढ़ाई स्रावन महा का बहुत सारा सुकामना है सास्त्र कहता है कि स्रावन के महने में सात्विक आहार गरहन करना चाहिए इस महने में प्याज, लहसन, भूल कर भी नहीं खाना है और स्रावन के माह में मांस मदीरा का सेवन तो आप भूल जाए क्योंकि इस महने में भगवान सिब प्रित्वी पर बिराजते है सिवालाई में रहते हैं आपके घर के जो सिविलिंग है उसमें रहते हैं पूरे परिवार के साथ इसलिए भगवान सिविकी विधी विधान से पूजा करें और ब्रहमचरे का पालन तो जरूर करें क्योंकि स्राबन के मेने में सोमबार के ब्रत कम हत हुजाता है संभब हो तो कम से कम दो सोंबार का ब्रत जरूगरे एक उजाले पक्ष की एक अंधेर्या पक्ष की यानि एक सुकल पक्ष की एक कृष्ण पक्ष की तो भगवान सिविकी पूजा में कुछ बिसेश वस्तु है जिसका परियोग जरूर करना चाहिए जैसे पुस्प पंच फल या पंच मेवा रतन दक्षिना जरूर दे बिना दक्षिना का सिप पूजा संपूर नहीं होता कुस दही घी सहद गंगाजल पांच रस जिसमें इक करस भी आता है गन्ने करस आप बेदाना करस ले सकते हैं अनार करस इत्र गंध मोली जनव पंच मिस्ठान बिलुपत्र धत के जो कि बाले तुलसी का पत्ता नहीं बल्कि तुलसी की मंझरी मदा मंदार पुस्प गाय का कच्छा दूद कपूर धूप और अचिब मापार्वती की पुजा जब आप करेंगे पारवती की तो स्रिंकार की वस्तू महाथ तो इसले भी ज़्यादा है कि स्रावन का महिना हिंदी कलेंडर की पाज़व मेहना है और सिवजी की सबसे पुसंद दिया मेहना है इस मेहने में कुछ मंत्र हैं जिसका आप जब जरूर करें सिवजी को परसंद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में देखिए का हमने विस्तार से दिया है मंत्र के बारे में तो भगवान पुझा आप तो करेंगे पर नियम है कुछ नियम यह है कि इस मेहने में आपको सिभ जी के लिए आप महा मिर्दुन्जा मंत्र का जब जरू करें कम से कम हर सोंबार के दें नौर्वेज अलकोहल का सेवल तो बिल्कुल भी ना करें नहीं तो सिभ हो जाएंगे अगर आप करेंगे अपने सोच लिया हमने करना है हमें दो पहर तक आप भूके आप में खाना खाली ऐसा मत कीजिए अगर आप सुचा है तो फलका के ब्रत को पूरा करें और भूल कर भी स्राबन के महिने में याद रखिए लहसन प्याज बेगर तो नहीं ही खाना है मांसमदीरा नही आज सेबन बिल्कुल भी ना करें और मांसमदीरा लहसन प्यास तो घर में बढ़ने ही ना दें वैसे तो धनिया पॉडर और सफेद नमक का भी सेबन नहीं किया जाता बहुत साई लोग सिंधा नमक से ब्रत रखतें कोई बात नहीं आपके हैं जो चलता है वहीं कीजिए ल खल में आप भूलकर भी बहुत पसंद है नासपाती का सेबन ना करें इस बात का ध्यान रखिएगा क्योंकि ब्रत करके नासपाती का सेबन नहीं किया जाता आप सेब केला अनार खा सकते हैं लेकिन जब आप सोमर का फास्ट रखिएगा तो इस दिन गन्ने का रस और से सुमूर्थ सुप संयोग बना हुआ है हलांकि प्रती योग में चुकि सावन की सुरुवात हो रही है तो खटी चीजों का भी कहा जाता है कि सेबन नहीं करना चाहिए सेबन करने की मनाई है तो आप इस बात का ध्यान रखिएगा खास कर अगर आप ब्रत रखते हैं तो संपूर्ण फल नहीं मिलेगा तो इस महिने में जैसे की होता है ना अचार इमली यह सभी चीजे मत खाई है अलाकि आप निम्बू खा सकते हैं सिब जी की पूजा में कुछ ऐसी बस तुए जो उनको और पित नहीं करना चाहिए जैसे पुस्प सिंदूर हल्री कुम कुम औ और पीतल का लोटे का आप इस्तेमाल कीजिए सिब जी बहुत प्रस्तृ में वैसे तो जल हमेशा तामबे के ब्रतन में डालकर अर्पित करें पुजा में सिब जी को दूद अर्पित करते हैं तब पीतल का लोटा में आप डाल कर अर्पित कीजेगा तामब्या में दूद डाल कर अर्पित मत कीजेगा बत रखते हैं तो सिब जी में रम जाए और तुलसी का पत्ता भूल कर भी अर्पित ना करें वैसे तो स्रावन का महिना का महत तो बहुत ज़्यादा है और सिपजी के मंत्र का जब तो आपको करना ही है लेकिन आप देखिए साबुदाना आप खा सकते हैं आप दही, पनीर, छाच ये सभी चीज़े खा सकते हैं और साथ ही साबुदाना के साथ आप सेंधा नमक खा सकते हैं फल में आप सब कुछ खा सकते हैं सिवाय नासपाती के तो स्रावन का महिना चंद्रमा के स्रावन नच्छत्र पुर्णिमा जो है वो यहां से नच्छत्र में होता है स्रावन महिना का और 27 में से 22 नच्छत्र है स्रावन नच्छत्र इसका स्वामी ब्रहस्पती है तो स्रावन का अर्थ है सुनना यानि इस महिने में भगवान के सु पूजा पाठ के लिए बिसेस होता है सावन के महने के आरंभ में सुर्य सिंग रासी में प्रवेश करते हैं तो सुर्य के उच्छ रासी में प्रवेश करने से भी इस महने की महिमा बढ़ जाती है तो सावन के महने में क्या खाए और क्या ना खाए अगर हम सिम्हापुरान की म तो स्रावन के महने में दही नहीं खाना चाहिए और दूसरा बैंगन की सबजी भूल कर भी ना खाए धार्मिक मानेता केनुसा बैंगन की सबजी को असुद धुमाना जाता है सावन के माह में साग नहीं खाना चाहिए हरे पत्तेदार सबजी भी नहीं खानी है दूद का सेवन बिलकुल भी ना करें क्योंकि बारिस के मौसम में दूद का सेवन वैसे भी नहीं करना चाहिए और सावन में मिनाई है कड़ी का सेबन ना करें साबन के महिने में मांस, मचली, लहसन, प्यास तो भूल कर भी नहीं खानी चाहिए ज़्यादा तला भुना हुआ खाना भी ना खाएं हैवी बोजन ना करें और साथ ही क्या खाएं आप खाने में लौकी की सबजी खा सकते हैं टमाटर खा सकते हैं सेब, केला, आम, जामुन खा सकते हैं साथ ही मूंग, चावल, गेहूं, मक्का, सरसों, अरहर की दाल भी खा सकते हैं हडर का सेबन हो सके तो जरूर करें गर्म और ताजा भोजन खाएं और साथ ही जादा ड्रिंक बेगेर ना यूच करें, ना पिएं हलाकि स्वादिष्ट भोजन कभी-कभी आप खा सकते हैं लेकिन जादा हैवी भोजन करने की मनाई होती है तो हम आप से भी दालेते हैं जानकार यह अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से सेयर करें हरहर महादेव धन्यवाद